AVINASH INSTITUTE OF EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Avinash Mishra। आज के इस वीडियो में हम लोग शुक्र ग्रह के बारे में गहराई से अध्ययन करेंगे और हम चर्चा करेंगे कि शुक्र ग्रह से संबंधित कौन से प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आइए लेक्चर शुरू करते हैं और समझते हैं। शुक्र ग्रह को अंग्रेजी में Venus planet कहा जाता है। तो आइए समझते हैं शुक्र ग्रह के बारे में। शुक्र सूर्य के दूरी के अनुसार दूसरा ग्रह है। शुक्र ग्रह जो है सूर्य के दूरी के अनुसार जो है दूसरा ग्रह है तथा पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह है। तो यहाँ पे एक प्रश्न बन जाता है कि पृथ्वी के सबसे नजदीक कौन सा ग्रह है? तो याद रखना शुक्र ग्रह जो है वह पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह है। आगे समझते हैं। शुक्र ग्रह का द्रव्यमान व आकार लगभग पृथ्वी के बराबर होने के कारण इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपसे पूछा जा सकता है कि किस ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है, तो याद रखना शुक्र ग्रह को कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि शुक्र ग्रह का जो द्रव्यमान है वो आकार है लगभग लगभग पृथ्वी के बराबर है, इसीलिए शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से जाना जाता है। परीक्षा के दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है, तो याद रखना, ठीक है। आगे समझो। यह सुबह में पूर्व दिशा में तथा शाम को पश्चिम दिशा में दिखाई देता है, इसलिए इसे भोर का तारा व सांझ का तारा भी कहते हैं। शुक्र ग्रह जो है सुबह और शाम को दिखाई देता है, आसमान में सुबह और शाम को दिखाई देता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? इसे भोर का तारा कहते हैं, यानी कि मॉर्निंग स्टार कहते हैं, और सांझ का तारा कहते हैं, इवनिंग स्टार के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। आपसे पूछा जा सकता है किस ग्रह को भोर का तारा कहते हैं या किस ग्रह को सांझ का तारा कहते हैं, तो याद रखना शुक्र ग्रह को भोर का तारा और सांझ का तारा के नाम से जाना जाता है। क्यों कहते हैं? क्योंकि यह सुबह पूर्व दिशा में दिखाई देता है और शाम को पश्चिम दिशा में दिखाई देता है। आपको मैं वीडियो के लास्ट में स्क्रीनशॉट देने का मौका दूंगा, पहले आप कॉन्सेप्ट को समझ लो, ठीक है। आगे समझो। यह सौरमंडल का सबसे गर्म एवं चमकीला ग्रह है। तो यहां से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि सौरमंडल का सबसे गर्म या सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है, तो याद रखना शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह जो है सबसे गर्म है और सबसे चमकीला ग्रह है। आगे समझो। शुक्र के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड पंचानवे प्रतिशत तक होने के कारण प्रेशर कुकर की दशा उत्पन्न होती है। प्रेशर कुकर प्रेशर कुकर आपने देखा रहेगा, कुकर के अंदर बहुत ज्यादा गर्मी होती है ना, तो ठीक उसी प्रकार शुक्र ग्रह के ऊपर जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है वो पंचानवे प्रतिशत तक है, इसलिए यहाँ पे बहुत ज्यादा गर्मी होती है। तो यहाँ पे एक दशा उत्पन्न होती है, उस दशा को क्या कहते हैं? प्रेशर कुकर की दशा। प्रेशर कुकर कैसा होता है? वहां पे बहुत ज्यादा गर्म होता है, वहां पे बहुत ज्यादा गर्म गैस होता है। ठीक उसी प्रकार शुक्र ग्रह पे भी प्रेशर कुकर की दशा उत्पन्न होती है, बहुत ज्यादा गर्म होती है, गैस होती है, गर्म गैस होती है। कि कौन सी गैस होती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। ठीक है, आगे समझो। शुक्र सूर्य के चारों ओर एक चक्कर, यहां पे ध्यान दो, शुक्र ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर एक चक्कर यानी परिक्रमण गति के बारे में बात हो रही है। तो कितना दिन लगाता है? 255 दिन। 255 दिन में शुक्र क्या करता है? सूर्य का एक चक्कर लगा लेता है तथा अपने अक्ष पर एक चक्कर जो है दो दिन में लगाता है। शुक्र ग्रह अपने ही जगह पे लट्टू की भांति एक चक्कर कितने दिन में पूरा कर लेता है? तो याद रखना दो दिन में लगा लेता है। यह ग्रहों की सामान्य दिशा के विपरीत सूर्य की पूर्व से पश्चिम दिशा में परिक्रमा करता है। सभी ग्रह क्या करते हैं? सूर्य के पश्चिम से पूर्व की तरफ चक्कर लगाते हैं, लेकिन शुक्र ग्रह जो है उल्टा चक्कर लगाता है, पूर्व से पश्चिम की तरफ लगाता है। तो यहां पे भी इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा सकता है, थोड़ा ध्यान देना आपको, ध्यान दो। यह ग्रहों की सामान्य दिशा के विपरीत सूर्य की जो है पूर्व से पश्चिम दिशा में परिक्रमा करता है। बाकी ग्रह क्या करते हैं? पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमते हैं, लेकिन शुक्र ग्रह जो है पूर्व से पश्चिम दिशा में सूर्य की परिक्रमा करता है। तथा इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं। अगर उपग्रह की बात करें तो शुक्र ग्रह के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।